Hello, good morning students. तो आज हम लोग रिफ्रैक्शन थ्रू प्लेन सरफेस से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं, है ना। और इस इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट में हम लोग सीखेंगे कि अगर किसी ऑब्जेक्ट के सामने कोई स्लैब रख दिया जाए और स्लैब के दूसरे साइड में एक ऑब्जर्वर हो, है ना, तो जब उस ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्वर देखेगा तो ऑब्जेक्ट कितना दूर खिसक करके उसको दिखेगा, कितना दूर शिफ्ट हो जाएगा, है ना। इसको हम लोग कहते हैं नॉर्मल शिफ्ट। तो आज हम लोग नॉर्मल शिफ्ट जो है उसके बारे में पढ़ने वाले हैं, है ना। देखेंगे मैंने एक डायग्राम बनाया हुआ है यहाँ पर, है ना, जिसमें एक स्लैब दिखाया गया है। स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं मान लेता हूँ कि म्यू है, है ना। बाहर जो है दोनों साइड में एयर है, ठीक है, इधर भी एयर है और इधर भी एयर है। स्लैब का जो थिकनेस है इसको मान लेते हैं कि टी है, ठीक है। अब ऐसा मान लेते हैं कि जो मैंने एक लाइन ड्रॉ किया हॉरिजॉन्टल ब्लैक कलर का, है ना, इसके ऊपर एक ऑब्जेक्ट रखा है यहाँ, है ना, यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा गया है, ये अपना ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट से लाइट रे जब निकलेगा, ये येलो कलर का लाइट रे जा रहा है, है ना, तो उसका दो बार रिफ्रैक्शन होगा। एक बार रिफ्रैक्शन जो है स्लैब के पहले वाले सरफेस पर, इसको हम लोग कह देते हैं कि ये फर्स्ट सरफेस है जो पहले पड़ेगा। उसके बाद इसको क्रॉस करने के बाद दोबारा जो है सेकेंड सरफेस पर रिफ्रैक्शन होगा। और मैंने बताया है कि जितनी बार रिफ्रैक्शन होता है या रिफ्लेक्शन होता है उतनी बार इमेज बनता है, ठीक है। तो देखेंगे यहाँ पर ऑब्जर्वर है, है ना, तो ऑब्जर्वर के पास जो लाइट रे पहुंचेगा दो बार रिफ्रैक्शन के बाद पहुंचेगा, ठीक है, तो दो बार इमेज बनेगा, है ना। तो होगा क्या, देखते हैं कि ऑब्जेक्ट से जो लाइट रे जा रहा है वो फर्स्ट जो सरफेस है यहाँ पर, यहाँ पर उसका रिफ्रैक्शन हो रहा है, है ना। रिफ्रैक्शन होने के बाद देखेंगे चूंकि रेयरर से डेंसर मीडियम में गया है, मैं जो स्लैब है मान लेता हूँ कि ग्लास का बना हुआ है, ठीक है, ये ग्लास का स्लैब बना हुआ है, तो ग्लास जो है एयर के रिलेटिव में डेंसर मीडियम है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होगा। तो लाइट रे रिफ्रैक्शन के बाद नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाएगा। तो जो लाइट रे ये जा रहा था इधर, वो देखेंगे रिफ्रैक्शन के बाद नॉर्मल की तरफ थोड़ा सा बेंड हो गया है, है ना, थोड़ा सा बेंड हो गया है। तो इस बार जो इमेज बनेगा वो कहाँ पर बनेगा, ये एक्चुअली में देखेंगे कि अगर इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड करें, ये रेड कलर से मैंने एक्सटेंड किया है, है ना, तो यहाँ पर कहीं पर इमेज बनेगा। तो पहली बार जब रिफ्रैक्शन होगा तो उसकी वजह से जो इमेज बनेगा उसको हम लोग कह देते हैं इमेज I one.
है ना। अब ये जो लाइट रे रिफ्रैक्ट हुआ ये दूसरे सरफेस के लिए एक तरह से इंसिडेंट रे है, ये इंसिडेंट रे है, और रिफ्रैक्टेड रे कौन सा है, ये वाला, है ना। तो हमें पता है कि चूंकि यहाँ भी एयर है और यहाँ भी एयर है, तो एयर में जो लाइट रे है वो बिल्कुल पैरेलल चलेगा अगर ये स्लैब है तो। स्लैब में क्योंकि दोनों फेस जो है ये दोनों पैरेलल हैं, दोनों फेस पैरेलल हैं, इसलिए लाइट रे जब स्लैब को क्रॉस करता है तो जो शुरू में इंसिडेंट रे था उसके पैरेलल हो जाता है, है ना, ये पैरेलल हो गया। तो पैरेलल जब हो जाएगा, देखेंगे ये इंसिडेंट रे था, ये रिफ्रैक्टेड रे है, है ना। तो रिफ्रैक्टेड रे इस ऑब्जर्वर के पास पहुंच रहा है। इस ऑब्जर्वर को ये लाइट रे कहाँ से आता हुआ दिखेगा, इसको आप पीछे एक्सटेंड करेंगे, मैंने ये रेड कलर के लाइन से एक्सटेंड किया है, तो ये इस एक्सिस पर जाकर के यहाँ पर मिलेगा, है ना। तो ये जो है ये दूसरा इमेज हुआ, क्योंकि दूसरी बार रिफ्रैक्शन की वजह से ये इमेज बन रहा है, है ना। और ये जो इमेज है वही इमेज इस ऑब्जर्वर को दिखेगा, ठीक। तो आप देख सकते हैं कि जो ऑब्जेक्ट यहाँ पर था फाइनली ऑब्जर्वर को यहाँ पर दिख रहा है, यानी उस ऑब्जेक्ट का शिफ्टिंग हो गया, यहाँ से यहाँ पहुंच गया। तो इसी को हम लोग कहते हैं नॉर्मल शिफ्ट। इसको मैं एस से डिनोट कर देता हूँ, जिसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। इसको कहा जाता है नॉर्मल शिफ्ट, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले जो फर्स्ट सरफेस से रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्रैक्शन होता है, है ना, जो पहला सरफेस है वहां से जब रिफ्रैक्शन होगा तो जो इमेज बनेगा उसके लिए इमेज डिस्टेंस और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस वाला फॉर्मूला लगाते हैं, ठीक है। देखेंगे जो ऑब्जेक्ट है वो है ये, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मैं मान लेता हूं कि एक्स है, है ना, यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस था। तो इमेज डिस्टेंस कौन सा हो गया, इमेज डिस्टेंस जो है उसको मैं कह देता हूँ we one, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। ये इमेज है और ये ऑब्जेक्ट है जब पहली बार रिफ्रैक्शन हो रहा है। तो हमने एक फॉर्मूला बताया था पिछले क्लास में, है ना। वो फॉर्मूला था कि जब इमेज डिस्टेंस निकालना हो, v is equal to mu r divided by mu I into u होता है, ठीक है। म्यू आर का मतलब है उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें रिफ्रैक्टेड रे हो, ठीक है। तो इंसिडेंट रे, चूंकि यहाँ पर रिफ्रैक्शन हो रहा है फर्स्ट सरफेस पर, तो इंसिडेंट रे एयर में है और रिफ्रैक्टेड रे ग्लास में है, है ना। तो ये जो म्यू है इसको मैं कहूँगा इस बार म्यू आर। ये जो म्यू आर है वो एक्चुअली में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका है, ग्लास का। ग्लास का इसलिए क्योंकि उसी में रिफ्रैक्टेड रे है। इस बार का जो रिफ्रैक्टेड रे है वो ग्लास के अंदर है, तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू आर कहलाएगा। और म्यू आई, म्यू आई क्या होता है? उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है जिसमें कि इंसिडेंट रे हो। इंसिडेंट रे एयर में है, है ना, ये देखेंगे येलो कलर से इंसिडेंट रे बनाया था हमने, ये एयर में है, तो एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है, इसको मैं वन लिख देता हूँ, है ना। तो ये हो गया म्यू आई, और ये यू जो है ये होता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, है ना। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस इसमें हमने लिया है x, और जो we one है वो इमेज डिस्टेंस है। तो यहाँ से जो we one है उसका वैल्यू आ जाएगा म्यू इंटू एक्स, ठीक है, ये आ गया। अब ये जो दूसरा सरफेस है यहाँ से रिफ्रैक्शन होगा, तो इस दूसरे सरफेस के लिए जो ऑब्जेक्ट है वो कौन सा होगा? ये वाला इमेज जो बना था पहला इमेज, वो उसके लिए ऑब्जेक्ट होगा, क्योंकि देखेंगे इस सरफेस पर जो इंसिडेंट रे आ रहा है वो कहाँ से आता हुआ दिखेगा? यहाँ से, इस इमेज से। तो ये इमेज दूसरे सरफेस के लिए ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो दूसरे सरफेस के लिए हम लोग लिखेंगे कि ये ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हम लिखेंगे इस सरफेस से। इस बार हमेशा जो डिस्टेंस मेजर करते हैं इस फॉर्मूले में वो दो मीडियम के इंटरफेस से, तो यहाँ पर इस बार जो लाइट रे है वो ग्लास से निकल करके एयर में जा रहा है, इंटरफेस ये है, तो इंटरफेस से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इसका डिस्टेंस मेजर करेंगे तो ये कितना आएगा? ये आएगा यहाँ से यहाँ, जो कि आएगा V one plus T. V one यहाँ से ये था और टी जो है स्लैब का थिकनेस है, तो we one plus T ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया, है ना। तो इस बार मैं इमेज डिस्टेंस लिखता हूँ we to, है ना। We to में ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे फिर से, इस बार भी म्यू आर रखना पड़ेगा, तो म्यू आर उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है जिसमें कि रिफ्रैक्टेड रे है, है ना। तो म्यू आर एक्चुअली में इस बार एयर वाला हो जाएगा, क्योंकि रिफ्रैक्टेड रे इस बार एयर में गया है, इंसिडेंट रे इस बार ग्लास में था और रिफ्रैक्टेड रे एयर में गया है। तो म्यू आर के जगह पर एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रखेंगे जो कि वन होता है, divided by mu I. Mu I क्या होता है? उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसमें इंसिडेंट रे हो। तो यहाँ पर इंसिडेंट रे जो है वो ग्लास के अंदर है, ये वाला इंसिडेंट रे है ना। तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है? म्यू। तो इस बार म्यू आई के जगह पर हम लोग रखेंगे म्यू, ठीक है। और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के जगह पर रखेंगे we one plus T, है ना। ये हो गया we one plus T, है ना। तो ये हम लोग रखेंगे यहाँ पर ये हो गया। अब अगर डायग्राम में आप देखेंगे कि we to क्या है, देखेंगे फाइनल इमेज जो बना है, जो इस ऑब्जर्वर के पास ये लाइट रे जा रहा है, वो कहाँ से आता हुआ दिख रहा है, यहाँ से। ये फाइनल इमेज है ना। तो ये जो we to है ये फाइनल यानी कि दूसरे इमेज का लोकेशन है, ठीक है। तो इस बार जो we to आया है वो यहाँ से आया है, दूसरे वाले बाउंड्री से। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमने वहां से लिया है तो इमेज डिस्टेंस भी वहीं से आया होगा, ठीक है। तो अगर हम लोग ये कहें कि ये जो we to है, we to में से ये थिकनेस t minus कर देंगे तो इमेज डिस्टेंस यहाँ से आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो इमेज डिस्टेंस है वो हो गया we to minus T. ये इमेज डिस्टेंस कहाँ से हो गया, यहाँ से। और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना था, ये था x, original जो ऑब्जेक्ट था वो ये था, है ना। और फाइनल इमेज कहाँ बना है, ये पर। हमें दोनों के बीच का सेपरेशन निकालना है, शिफ्ट निकालना है। तो क्या करेंगे, ये जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है x, है ना, इस x में से हम लोग ये इमेज का डिस्टेंस माइनस कर देंगे तो ये डिस्टेंस शिफ्ट निकल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया object distance x minus image distance. X ये है है ना, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, उसमें से इमेज डिस्टेंस ये है जो कि we to minus T आया था, और यही जो है नॉर्मल शिफ्ट है, है ना। तो ये जो नॉर्मल शिफ्ट है इसकी वैल्यू मैं यहाँ पर निकालूंगा। मैं यहाँ पर फिर से लिखता हूँ, जो नॉर्मल शिफ्ट है S, उसको लिखा जा सकता है x minus V two minus T, है ना। तो x minus V two plus T, x minus V two का जो वैल्यू है आप देखेंगे हमने यहाँ पर फाइंड किया है, है ना। तो मैं वो रख देता हूँ V one plus T divided by mu plus T. और ख़ास बात यह है कि हमें पहले we one भी निकालना पड़ेगा। We one हमने निकाला हुआ है, देखेंगे यहाँ पर जो we one आया था वो आया था mu one mu x, V one की वैल्यू आई थी म्यू एक्स, तो ये वैल्यू इसमें सब्स्टिट्यूट कर देंगे, है ना। तो ये हो जाएगा x minus we one के जगह पर mu x plus T divided by mu plus T, है ना। देखेंगे ये आएगा x minus x minus T by mu plus T. ये वाला x और ये वाला x cancel हो गया, है ना। तो जो नॉर्मल शिफ्ट है इसको हम लोग कहते हैं नॉर्मल शिफ्ट, ये नॉर्मल शिफ्ट होता है, एस से सिंबल इसको देते हैं, एस से डिनोट करते हैं, है ना। तो ये आ जाएगा, देखेंगे इसको लिखा जा सकता है T minus T by mu, यानी T into one minus one by mu, ठीक है। अब आप कहेंगे कि इसको नॉर्मल शिफ्ट क्यों कहा जाता है? तो नॉर्मल शिफ्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो फॉर्मूला हम लोग डिराइव करते हैं उसमें एंगल ऑफ इंसिडेंस बहुत ही स्मॉल लेते हैं, है ना। जब मैंने ये फॉर्मूला डिराइव करा था, है ना, पिछले वीडियो में ये वाला फॉर्मूला, तो उसमें हमने एंगल ऑफ इंसिडेंस बहुत स्मॉल लिया था। एंगल ऑफ इंसिडेंस बहुत स्मॉल लेने का मतलब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी स्मॉल आएगा। तो आपको याद होगा टेन आई को हम लोग साइन आई लिख देते थे, टेन are को साइन are लिख देते थे, तब ये फॉर्मूला आया, है ना। तो यहाँ भी ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ये सब छोटे छोटे होंगे। छोटे तब होंगे जब ये जो ऑब्जर्वर है वो बिल्कुल सीधा इधर से कहीं देख रहा होगा। अगर ऑब्जेक्ट इस ब्लैक वाली लाइन पर रखा है, जो ब्लैक लाइन हॉरिजॉन्टल ड्रॉ किया हमने, अगर ऑब्जेक्ट इधर रखा है तो ऑब्जर्वर भी इसी ब्लैक वाली लाइन की तरफ से कहीं साइड से देख रहा होगा ऐसे, है ना। उसको कहते हैं नॉर्मल व्यू। मतलब स्लैब पर जो परपेंडिकुलर है, जो नॉर्मल है, उसके अलोंग देखा जा रहा है, तब ये फॉर्मूला वैलिड है। और ये फॉर्मूला वैलिड है तो नॉर्म तो जो शिफ्ट आएगा उसको हम लोग नॉर्मल शिफ्ट कहते हैं, ठीक है। तो जो नॉर्मल शिफ्ट है उसका वैल्यू ये आ गया T into one minus one by mu, है ना। अब खास बात ये है कि ऐसा भी हो सकता है कि दूसरे साइड में एयर ना होकर कुछ और हो जाए, है ना। जैसे स्लैब है यहाँ पर, तो स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया म्यू एस, बाहर कोई मीडियम है, है ना, हो सकता है कोई और मीडियम हो, जैसे वाटर हो सकता है, तो इधर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसको हम लोग लिख देते हैं म्यू एम, म्यू एम, है ना। तो ये जो म्यू है इसकी जगह पर हम लोग म्यू रिलेटिव रखते हैं, है ना। म्यू रिलेटिव कितना आएगा? म्यू रिलेटिव का मतलब हुआ refractive index of slab with respect to medium, mu S by mu M, ठीक है। पिछले वाले केस में म्यू एम वन था और म्यू एस म्यू था, है ना। जो अभी हमने डिराइव किया है उसमें ये म्यू था और ये वन था, इसलिए म्यू रिलेटिव की जगह पर म्यू था, है ना। अब अगर सराउंडिंग मीडियम कुछ आ जाएगा तो हम लोग ऐसे लिखेंगे normal shift when surrounding medium is mu m, तो उस केस में जो नॉर्मल शिफ्ट होगा उसको हम लोग लिखेंगे T one minus one by mu relative, यानी T one minus one by mu S by mu M, जो कि आएगा T into one minus mu M by mu S. ये नॉर्मल शिफ्ट आएगा, है ना। ये इसमें हम लोग कह सकते हैं कि जो म्यू एम है वो तो सराउंडिंग मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, और म्यू एस जो है वो ये है refractive index of slab, slab का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू एस है, और म्यू एम जो है वो है refractive index of surrounding medium, है ना। इसमें एक खास बात और ध्यान रखना होता है कि जो शिफ्ट होता है, जो नॉर्मल शिफ्ट होता है, वो इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में होता है, है ना। Normal shift takes place along or in the direction of, इसको लिख सकते हैं डायरेक्शन ऑफ, है ना, direction of incident ray when mu s is greater than mu m। जब तक स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ज़्यादा होगा तब तक इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में शिफ्टिंग होगा, है ना। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए यहाँ पर डायग्राम है, डायग्राम में देख सकते हैं कि जो ऑब्जेक्ट है वो अपना यहाँ पर है, है ना, और लाइट रे किधर जा रहा है, राइट से लेफ्ट, लाइट इधर गया है ना, ऐसे यहाँ से ऑब्जेक्ट से निकल करके इधर गया है ऐसे, तो उसी डायरेक्शन में शिफ्टिंग हुआ। ऑब्जेक्ट जो था यहाँ से यहाँ पर था, क्योंकि लाइट रे लेफ्ट में जा रहा है तो शिफ्टिंग भी लेफ्ट में ही हुआ है। जो फाइनल इमेज है वो यहाँ पर बना है, यहाँ पर मतलब ऑब्जेक्ट से लेफ्ट में।
ठीक है, तो इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में शिफ्टिंग होता है अगर स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम से ज़्यादा हो तो। बाई चांस ऐसा भी हो सकता है कि स्लैब का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो जाए सराउंडिंग मीडियम से, उस केस में ये उल्टा हो जाएगा, शिफ्ट जो है वो निगेटिव आ जाएगा। इस फॉर्मूले से आप निकालेंगे तो तो शिफ्ट निगेटिव आने का मतलब ये हुआ कि जो शिफ्टिंग है वो इंसिडेंट रे के अपोजिट डायरेक्शन में होगा, है ना। तो ये जो है नॉर्मल शिफ्ट का जो फॉर्मूला है वो ध्यान में रखना है। कई बार क्या होता है, किसी मिरर के सामने या किसी लेंस के सामने एक स्लैब रख दिया जाता है और पूछा जाता है कि बताओ फाइनल इमेज किसी ऑब्जेक्ट का कहाँ पर बनेगा, है ना। तो उस केस में ये जो कॉन्सेप्ट है नॉर्मल शिफ्ट का बहुत काम आता है। ठीक है, हम लोग उतनी बार इमेज नहीं बनाते जितनी बार बनाना चाहिए, हम लोग केवल शिफ्ट निकाल लेते हैं। जो स्लैब है स्लैब से बार बार इमेज नहीं बनाएंगे, बल्कि एक बार में शिफ्ट निकाल लेते हैं, और उससे क्या होता है कई सारे स्टेप्स जो है अपने रिड्यूस हो जाते हैं क्वेश्चन के सोल्यूशन के, और इसलिए जो है थोड़ा सा अपना काम आसान हो जाता है।